हेलो दोस्तों, कोरोना के अंदर काफ़ी सारी कोचिंग्स अपने बूम पर गई। जो लोग online पढ़ाते थे उन्होंने लाखों कमाए और सब लोग यही कह रहे थे कि जो ग्रोथ 2030 में आने वाली थी वो 10 साल पहले ही कोविड की वजह से आ गई, लेकिन आज वो कोचिंग फेल होती हुई दिख रही है। तो हम इसी के ऊपर बात कर रहे होंगे, जान रहे होंगे क्या कुछ कमियाँ रही, क्या कुछ दिक्कतें रही उन कोचिंग से। तो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Kuldeep singh में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो जो बच्चे online पढ़ते हैं उन्होंने देखा होगा कि online जो तरीका पढ़ाने का बनाया गया है वो कहीं ना कहीं ट्रेडिशनल तरीके को ही फॉलो करा जा रहा है पूरे तरीके से। ठीक है, कुछ भी उसमें नई चीज़ें नहीं इवॉल्व करके लाई गई हैं। मतलब पहले क्या होता था, टीचर आएगा चौक से बोर्ड पे पढ़ा देता था। अब क्या होने लगा है, ज़्यादा से ज़्यादा टीचर आएगा एक स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाने लग जाएगा, लेगा मारकर लिखने लग जाएगा। मतलब चीज़ें वैसी ही हैं, ठीक है, लेकिन बच्चे फिर भी online कॉप अप नहीं कर पा रहे हैं, चीज़ों को पकड़ नहीं पा रहे हैं। वो कह रहे हैं हमें ऑफलाइन जाना ही चाहिए। मतलब आप देखेंगे कि कुछ कोर्सेज online वही सेम कोर्स दस हज़ार रुपये मिल रहा है, लेकिन बच्चा उसी कोर्स के ऑफलाइन एक लाख रुपए दे के ज़्यादा खुश है। तो पीछे कुछ तो कारण होगा, ऑफलाइन ऐसा क्या सर्व कर रहा है जो online सर्व नहीं कर पा रहा है। तो क्या कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं उनके ऊपर हम लोग इसमें बात करने जा रहे हैं। ये हमने देखा होगा, ये कोचिंग इंडस्ट्रीज अपने बूम पे थी इस टाइम में, जब कोविड चल रहा था ये लोग अपने बूम पे थे, लेकिन आज फिर ऑफलाइन कोचिंग ने बाउंस बैक कर अच्छे तरीके से करा है कि शायद पहले उनके पास जितने बच्चे जाते थे आज उससे ज़्यादा ही जा रहे हैं। मतलब देखा जाए तो online ने ऑफलाइन को रिप्लेस नहीं करा। हाँ, online एक ऑप्शन ज़रूर बनकर निभर के आया है, लेकिन रिप्लेस नहीं करा। तो हम लोग इस चीज़ के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि ये online coachings अब पीछे दोबारा से क्यों चली गई, क्या कुछ दिक्कतें रही इनके साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली दिक्कत जो मेरे को समझ आती है वो है लैक ऑफ मोटिवेशन। आप कहेंगे भर भर के मोटिवेशन दे तो रहे हैं online वाले टीचर, अरे ऑफलाइन वाले भी इतना नहीं देते। ऑफलाइन वाले आते हैं, पढ़ाते हैं, चले जाते हैं, कोई खास मोटिवेशन कुछ नहीं दे रहा होता कोई। कहीं ना कहीं ये चीज़ समझ आती है, लेकिन पता क्या है, हम लोग ना उस मोटिवेशन से क्या होता है कि अगर किसी ने हमसे आके बोल दिया, मान लीजिए मैं आपसे आके बोल रहा हूँ, मेरी वीडियो देख रहे हैं, कितनी देर इंपैक्ट रहेगा इस वीडियो का। अगर हज़ार लोग देख रहे हैं तो सौ लोगों पे दस मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा, एक दिन, दस लोगों पे उससे भी कम, किसी एक आदमी पे शायद कुछ लंबे टाइम तक इंपैक्ट रहे, वो अप्लाई करे। ऐसा ही होता है, यही रियलिटी है मार्केट की। तो सेम चीज़ हो रही है। अब टीचर ने आया, मोटिवेशन दिया, कुछ ने माना, ज़्यादातर नहीं मान पाए। तो केवल टीचर का जो मुँह से निकले हुआ वो जो मोटिवेशन है वो ही सफिशिएंट नहीं होता।
तो इसका, इसे सही कैसे करा जा सकता है? सही ऐसे करा जा सकता है यार, देखो ऑफलाइन क्लास में क्या होता है, मैं पढ़ रहा हूँ, मेरे साथ वाला पढ़ रहा है, पीयर प्रेशर नाम की चीज़ होती है जो ऑनलाइन में क्रिएट जल्दी से नहीं होता। आपको ये दिख रहा होता है कि आपके आगे दस हजार बच्चे, मान लीजिए किसी बहुत स्टार टीचर की क्लास में दस हजार बच्चे की व्यूइंग आ रही है, तो आपको क्या दिखता है, टेन के टेन के देखना और दस हजार बच्चों को आंखों से देखने में जमीन और आसमान का फर्क होता है। तो वही चीज मैं कह रहा हूँ, जब बच्चा कोचिंग चल के जाता है, उसके साथ इतनी सारी भीड़ जाती है, तो उसके दिमाग में कहीं ना कहीं रहता है यार इतने लोग भी सेम मेहनत कर रहे हैं, सेम गोल की तरफ भाग रहे हैं, तो अगर मैं तेज नहीं भागूंगा तो इनसे पीछे रह जाऊंगा। ये मोटिवेशन ऑनलाइन में नहीं मिलने वाली, ठीक है। तो लैक ऑफ मोटिवेशन है। तो इस मोटिवेशन को कैसे दिया जा सकता है? इस मोटिवेशन को ऐसे दिया जा सकता है कि हम लोग कंपैरिजन शो करना चालू करें, बताना चालू करें कि इतने बच्चे वहां थे, यहां पहुंच गए। इससे आपकी कोचिंग का नाम तो होगा ही होगा, इसके साथ साथ बच्चों में भी मोटिवेशन आ रहा होगा। बच्चों को भी दिख रहा होगा कि अच्छा मेरे सेक्शन में मान लीजिए मैं जिस बैच में पढ़ रहा हूं उस बैच में इतने बच्चे पढ़ रहे थे, उनका ये स्कोर चल रहा था, आज उनका ये स्कोर चल रहा है, तो मैं कहाँ लैग कर रहा हूँ, मैं कैसे आगे पीछे भाग रहा हूँ। ये कंपैरिजन जो है ये बहुत फायदा देता है अगर गुड कंपैरिजन हो तो, तो बच्चों में मोटिवेशन जरूर रहेगी। इसके साथ साथ हम कुछ गोल्स दे दें बच्चों को, जैसे कि मैं ये प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि मैं ये प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन चलिए मैं नाम छोड़ देता हूँ। एक कोचिंग है जिसके ऑनलाइन कोर्सेज आ रहे हैं, मैं पढ़ रहा हूँ खुद, कोडिंग के लिए हम लोग उनके कोर्सेज लेते हैं। उन लोगों ने क्या थीम निकाली है कि हम आपका नब्बे परसेंट पैसा वापस कर देंगे अगर आप हमारे पूरे कोर्स को नब्बे दिन में ख़त्म कर देंगे, जो कि एक अच्छी मोटिवेशन बच्चे के लिए हो सकती है। उसे ये लगेगा कि हाँ इतना पैसा मैं कमा लूँगा। भाई एक तरीके से तो यही हो रहा है ना, आपका वो कोर्स का पैसा गया, लेकिन अब उस पैसे को आप दोबारा अर्न करके बैक ला सकते हैं। किस तरीके से कि अगर आप उस कोर्स को जल्दी ख़त्म कर दें तो हो सकता है बच्चे इससे नब्बे परसेंट उससे जल्दी ख़त्म कर दें। तो वही चीज़ है, ऐसे गोल्स होने चाहिए ऑनलाइन चीज़ों को फीजिबल बनाने के लिए। बढ़ते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ। ये पॉइंट है तो दमदार, लेकिन कईयों को नहीं लगता। हम तो जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में रहते हैं उनके लिए पॉइंट इतना ज़्यादा वैलिड भी नहीं है, लेकिन जो बच्चे छोटे शहरों से उनके लिए बहुत वैलिड होने वाला है। सुनिए क्या है, देखिए टेक्निकल इश्यूज। हाँ, कुछ बच्चे ऐसी जगह पढ़ते हैं जहां पे नेटवर्क ही अच्छे नहीं है, अब वो फंस गए।
वो online क्लास चाह के भी नहीं ले सकते। भाई मैं एक ऐसा बच्चा हूँ, मैं बहुत गांव से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मेरे में डेडिकेशन है, ठीक है। मैं मोबाइल से पूरा कोर्स पढ़ के समझ के क्रैक कर सकता हूँ। और आप इतना तो मानेंगे, आजकल मोबाइल से या लैपटॉप से इतना सफिशिएंट नॉलेज मिल सकती है कि कोई बच्चा अगर I T JEE NEET की तैयारी करना चाह रहा है, क्लैट की तैयारी करना चाह रहा है, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना चाह रहा है, तो वो केवल online कर सकता है, उसे ऑफलाइन जाने की ज़रूरत ही नहीं है। वो अपने गांव में रह के, अपने मम्मी पापा के पास रह के भी पढ़ सकता है और उसे बुकिश रीडिंग के साथ साथ टीचर्स भी मिल रहे होंगे और उसके टेस्ट भी हो रहे होंगे, हर चीज़ हो जाती है। <laughs> लेकिन वो बच्चा क्या करे, वहाँ पे नेट ही नहीं आता, इंटरनेट ही नहीं है। चलिए इंटरनेट तो एक छोटी सी चीज़ है, वो शायद सुधार ले बच्चा। टेक्निकल इश्यूज बहुत हो जाते हैं। मान लीजिए कोई ग्लिच आ गया, अब उस ग्लिच के लिए मुझे शहर जाना और शहर काफ़ी दूर है, ये इशू रह सकता है। कोई सॉफ्टवेयर ग्लिच आ गया, ये सॉल्व नहीं हो रहा। तो देखिए कोचिंग वाले क्या कर सकते हैं, जब आप इतना पैसा कमा रहे हैं तो कुछ ऐसी सेक्शन ज़रूर रखिए, एक टेक्निकल टीम ज़रूर रखिए कि बच्चे को ये ये दिक्कतें आ रही हैं, वो वहाँ कॉल करे और वो बच्चे उसे आंसर करें, वो टीम उसे आंसर करे, ठीक है। अगर इस तरीके के सॉल्यूशन होंगे तो चीज़ें अच्छी हो सकती हैं। और अगर मैं कहूँ वाईफाई वगैरह की, तो आप कुछ ऐसा जुगाड़ कर दीजिए कि भाई बच्चे को एक पोर्टेबल नेटवर्क मिल जाए कि भाई इस एरिया में आप आ सकते हैं, इस गांव के इस एरिया में हमारे कुछ नेटवर्क सर्विस सेंटर हैं, वहाँ पे आके आप वीडियो देख सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होंगी तो मज़ा आ रहा होगा। बाकी ये केवल सजेशन है, देख लीजिए, है ना, तो क्या पता इससे राइज हो जाए। तो अगला पॉइंट हो सकता है टू मैनी डिस्ट्रैक्शन, मतलब बच्चे के आगे बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन हो जाते हैं। किस तरीके से हम इस चीज़ को समझें? हम उसे इस तरीके से समझ सकते हैं कि देखो, जब बच्चा पढ़ रहा होता है, उसके हाथ में लैपटॉप भी है, उसके हाथ में मोबाइल भी है, और क्या हो रहा है, लैपटॉप पे टीचर पढ़ा रहा है, मोबाइल पे वो गेम खेल रहा है, या फिर लैपटॉप पे टीचर पढ़ा रहा है, उसने स्क्रीन डाउन करी और दूसरी स्क्रीन पे वो जंप कर गया। ये चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत कर सकती हैं। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? इसका सॉल्यूशन काफ़ी अच्छा है। उसका सॉल्यूशन क्या होगा कि हम इस तरीके से अपने ऐप को डिजाइन करें कि बच्चा एक बार क्लास में एंटर करेगा तो उसे वो क्लास पूरी देखनी पड़ेगी। अगर वो स्क्रीन से बाहर जाता है तो वहीं के वहीं क्लास पॉज हो जाएगी और ये चीज़ मॉनिटर होती रहेगी और मॉनिटर होके उसके गार्जियन को ज़रूर जाएगी। तो कहीं ना कहीं बच्चे के दिमाग पे भी ये चीज़ बनी रहेगी कि भाई अगर मैं क्लास छोड़ता हूँ तो दिक्कत होगी। अब आपने कहा कि भाई आपने तो पहले भी कहा था कि मोबाइल भी यूज़ कर सकता है, हम सेम ऐप को मोबाइल में डाउनलोड करेंगे, सेम ऐप को मतलब वीडियो रूप में हम लैपटॉप में देख रहे होंगे। मतलब क्या होगा, उस पर दोनों चीज़ें और दोनों चीज़ों का कनेक्शन होगा, दोनों ऐप का आपस में लिंक होगा, जो कि बनाना किसी भी डेवलपर के लिए बहुत बड़ा टास्क नहीं होगा। ठीक है, अब ये ऐप यहाँ रिमोट कर रहा होगा, वहाँ पे वो चीज़ रिमोट हो रही होगी, दोनों चीज़ शेयरिंग में आएंगी। अब इसके बाद बच्चा मोबाइल भी ना चला पाएगा और वो भी नहीं चला पाएगा। ठीक है जी, इस तरीके से इन्हें ब्लॉक कर दिया जाए कि जब तक वो बच्चा उन चीज़ों को यूज़ नहीं कर सकता, तो चीज़ें आसान हो रही होंगी, थोड़ा सा उसकी हेल्प हो रही होगी, कोचिंग वाले इसे देख सकते हैं। ठीक है जी, हाँ प्राइवेसी की बात करें तो अब भाई थोड़ा तो शेयर करना पड़ेगा ना, है ना। तो अगर ये चीज़ वैलिड है तो ज़रूर करनी चाहिए। इसके साथ साथ पेरेंट्स क्या करते हैं कि बच्चा online क्लास ले रहा है, भाई खाने आ जा रहे भाई ये करने आ जा रहे भाई वो करने आ जा, तो पेरेंट्स के लिए भी ये सजेशन है मेरा, last but not the least, कि सीरियस लो। अगर आप भी अपने बच्चे को सीरियस नहीं लेंगे तो दूसरा आपके बच्चे को सीरियस जरूर बिल्कुल नहीं लेगा, और बच्चा आपका अपने कोर्स को बिल्कुल सीरियस नहीं लेगा, और अगर वो सीरियस नहीं लेगा तो सिलेक्शन होने के चांस कम हो जाते हैं। हाँ जी, तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ एंड करते हैं। होप सो आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी। मैंने हर तरह की कोचिंग की टॉप फाइव कोचिंग्स भी बता रखी हैं, उनके रिव्यूज़ भी कर रखे हैं। आपको जिस भी कैटेगरी में जाना आप जाके देख सकते हैं, हमारे चैनल पर सब कुछ मिल जाएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye. चपक है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना आपके क्या विचार है।